आपने आज के टुटोरियल में अपने स्क्रीन पर बनी हुई जो ये असेंबली आप देख रहे हैं ये रोलर बियरिंग असेंबली है मेरे साथ इस असेंबली को इससे पहले आपने Autodesk Inventor, KTAV5 और Cryo Parametric 7.0 पर भी बनाया तो आज हम इसे बनाएंगे NX12 पर तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें चार कॉंपोनेंट्स हैं एक Outer Race पिर Inner Race पिर Roller Cage और Roller इन चारो कॉंपोनेंट्स को बनाने के बाद हम इसेंबल करेंगे तो पहले मैं यह इस फैल को close कर देता हूं ऐसे है फाइल क्लूस होगी दोस्तोर तो इस वक्त जो स्क्रीन से आपके सामने यह वो स्क्रीन है जब आप NX12 के आईकन पर डॉबल क्लिक करते हैं NX12 का डॉब्ल क्रने के बाद यह पहली स्क्रीन जो आती है वह यह है इसके बाद नियो पर क्लिक किया हमने एक विंडो ओपन होगी यहां से देखिए यह मॉडल जो है हाइलाइट है यूनिट भी यहां पर आपको मेरी मेंटर नजर आ रही यहां से हम ओके पर क्लिक करेंगे एक नई फाइल ओपन होगी इस तरह से अब हमें प्रोफाइल बनाना है स्केच के लिए और यहां से हमने स्केच पर क्लिक کیा excuse पर क्लिक करने के अब यहां से हम यह dimensions कुछ ऐसी हैं जो इन्हें हम set कर लेते हैं पहले ही, यहां से इसे ले लेंगे हम, change करके 30, और इसके बाद इसे ले लेंगे 12, और यह distance है, यह हो जाएगा 15, अब इसके बाद आगे की profile हम बनाते हैं, यह ले लिया हमने यहां से 12, enter, 0, enter, इसके बाद उपर की तरह बढ़ेंगे, यह हो जाएगा 5, enter, 90, enter, इस direction में बढ़ेंगे 4, enter, 180, enter, फिर उपर की तरफ ना जाते हुए, यहां से फिर profile पर click किया, नीचे 5, enter, 270, enter, इस direction में 4, enter, 180, enter, और नीचे आकर यहां पर हमने यह connect करके profile बना दी, escape दबागर कमांड से बाहर निकलेंगे, कोई भी यह जाएगा, इसके बाद यहां से आगे बढ़ते हुए हम, यह जो dimension है, इसे, इसे ठीक करेंगे, इसको में लेना है 63, और close, यह profile हमारा बन गया, इसे हमें revolve करना है, तो finish sketch, और extrude, revolve, इस object पर click करेंगे, इसके बाद specify vector, यह जो z axis है, यह vector है हमारा, specify point, यही point ले लिया हमने, और यह profile हमारा, revolve हो गया, इस तरह से देखिया, outer race बन गया, यहां से हम, यह जो sketch है, इस पर right click करके, इसे hide कर लेंगे, इसके बाद, यहां से view पर जाएंगे, edit object display, object को select किया, okay, इसके बाद, यहां से color, color हम ले लेते हैं, medium gray, okay, apply, okay, इसके बाद, home, एक चीज रह गई इसमें, हमें, इसके corners जो हैं, वो fillet करने हैं, यहां पर value ले लेंगे, हम कितनी, एक, enter दबाया, इस edge पर click किया, और इस edge पर, नीचे वाली edge पर भी click किया, यह दोनों corners जो हैं, हमारे, फिलेट हो गया, round हो गया, यहां से, अब इसे save कर लेंगे, हम, save, save as, इसे हम, यह desktop पर save करेंगे, यहां से हमने save किया, इसे outer, race, rb1, और, ok, यह object save हो गया, अब हम, नई file open करते हैं, यहां से, cancel किया इसे, और, new, ok, नई file open होगी, अब हम, inner race बनाना है, उसको भी हम, इसके लिए sketch बनाएंगे, sketch पर click किया, यही plane ले लिया, x, z, ok, अब वो profile बनेगी, यहां से, इस तरह से, escape दुबाया बाहर निकले, अब इन्हें हम, set कर लेते हैं, dimensions को पहले ही, अपने हिसाब से, और, यह हो जाएगा, 15, और, यह हो जाएगा, 30, यहां से, यह हो जाएगा, 13, जूम इन कर लेते हैं, close, profile पर दुबारा click किया, यहां से, शुरू करेंगे, इस direction में जाएगे, आठ, enter, 180, enter, अब यहां से, नीचे आएगे कितना, 25, enter, sorry, 25, enter, और, 270, enter, यह पीछे चला गया, escape दुबाया, कमांड से बाहर निकलाते हैं, दुबारा जाएगे, प्रोफाइल में, यहां क्लिक किया, नीचे आएगे, 25, enter, और 270, enter, यह 9 नीचे की तरफ आ गई, इने से, चेक करते हैं, कि यह हां, connect है यह, इस direction में जाएगे, 5, enter, 180, enter, इस बार नीचे, यहां, इस point से connect कर दिया, यह profile भी बन गया, अब जो red color से dimensions दिखाई दे रही, यहां पर cursor को लेकर जाएंगे, right click करेंगे, और delete पर click कर देंगे, इस तरह से देखिए, profile यह complete हो गया, अब finish sketch, finish sketch के बाद extrude के नीचे revolve है, उसे use करेंगे, sketch पर click किया पहले हमने, specify vector, vector यह ले लिया, z axis, specify point यही origin ले लिया, और apply, इसके बाद यह cancel पर, यहां से edge, chamfer ले ले लेंगे, value देंगे, यहां से 2 mm, दो type करके enter press किया, यह edge पर click किया, और ok, यह जो corner था यह, यहां से chamfer हो गया, यह sketch पर गए, right click करके hide कर दिया इसे, इसके बाद view, edit object display, select object, ok, color, वही वाला, medium gray color लिया, हमने यहां से जो हमने outer race के लिए लिया था, apply, ok, यह inner race भी तयार हो गया, यह component भी हमारा save हो गया, यहां से cancel किया, इस file को close कर देते हैं, अगली नई file open करने के लिए फिर से new पर click किया, okay, नई file open होने के बाद sketch, फिर से यही z explain लेंगे, okay, इसके बाद यहां से लिए rectangle, यह तीसरा option यूज़ करेंगे, यह track करते हुए इदर से गए, और एक click इदर, एक click इदर, अब यहां से हमें यह good dimensions जो हैं इनको modify करना है, पहले तो हम इसे कर देंगे, पंदरा, और यह हो गई अपने आपी, तीस, इसे कर देंगे हम, तीन, ओके, और यह जो dimension नज़र आ रही है, यहां से close किया पहले, यह जो नज़र आ रही है, इसे हम कर देंगे कितना, यह हो जाएगा 58.5, और close, close करने के बाद, finish sketch, extrude के नीचे, revolve, select object, specify vector, यह vector हमें specify कर दिया, specify point, तो यह वाला point हमने specify कर दिया, और okay, इसके बाद, यहां से, इसे height कर दिया हमने, height करने के बाद, अब देखिए, यहां पर, एक sketch और बनाएंगे sketch पर क्लिक किया, इस पर plane हमने यह वाला ले लिया, और यहां से okay पर क्लिक किया, अब rectangle, यहां से from center वाला option लिया हमने, center पर क्लिक किया, एक click उपर, एक click side में, escape दो बागर command से बाहर निकलेंगे, और यह dimension को हमने कर दिया 14, और इसके बाद, जो यह हमें नजर आ रही है, पर यहां से close कर दें, यह dimension जो नजर आ रही है, इससे कर देंगे हम 20, हमें एक space बनाना है, जिसमें हम रोलर को fit कर सके, उसके लिए हमें पहले cut बनाना होगा, तो cut बनाने के लिए यह profile बन गई, rectangular, इसके बाद, यहां से extrude command को लेंगे, object पर click करेंगे, यहां से drag कराते हों बाहर लेकर आएंगे, और inferred में जाकर subtract ले लेंगे, और OK कर देंगे, यह देखिए, एक space बन जाएगी जिसमें roller fit होगा, extrude 4 है, इसको लिए दुबारा, इसके बाद यहां से pattern feature में जाएंगे, pattern feature में जाने के बाद, specify vector की बाद जब आती है, तो, यहां पर click करेंगे, object 12, 360, यही दोनों चीज़ हमें यहां चाहिए, count and span, देखिए, 12 और 360, यहां से OK पर click किया हमने, और यह हमारा roller cage बन जाता है, अब इसका हम appearance चेंज करेंगे, पहले इसे select करके hide कर दें, अब view में जाएंगे, edit object display, select object, जैसे पहले हम object को change करते आए हैं, color उसका उसी साब से, इस बार फिर यह color चेंज कर देंगे, यह ले लिया, OK, apply, OK, यहां से, अब file, save, save as, और roller cage, one, enter, यह हमारा roller cage बन के भी save हो गया, file, यहां से पहले तो यह file को close कर देता हूँ, नई file open करेंगे, इस बार हमें roller बनाना है, आखरी component जो हमारा roller है, new पर click किया, नई file open हो गी अभी, यहां से OK पर click किया, अब देखिए, नई file open हो रही है, यहां से sketch, plane इस बार ले लिया हमने यही, जो अभी show हो रहा है हमें, यहां से अब हम एक circle बनाएंगे, यहां पर यह center mark किया, एक click बाहर, escape दोबा के बाहर निकले, इसके बाद यह, जो है, इसे change करके कर देंगे, हम 14 और close, इसके बाद extrude, इसको यहां से करेंगे symmetric value, इधर ले लेंगे 10 और OK, इस तरह यह नजर आएगा, chamfer, 0.5, इसके बाद, view, edit display, और OK, medium gray, apply, अब इसका sketch जो यह नजर आ रहा है, इसे भी height कर देते है, file, save as, और roller, one, OK, दोस्तों, यह चारो component बना के हमने save कर ली है, अब हम इने assemble करते हैं, यहां से close किया, इस फाइल को, नई file open होगी, अब यहां से new पर click किया, new पर click करने के बाद, यहां एक, इस बार हमने assembly को highlight किया, OK पर click किया, OK पर click करने के बाद, यह देखिया है, यहां से open पर click किया, पहले लेंगे roller cage, OK, यहां पर यह absolute WCS है, यही इसी तरीके से रहेगा और, OK कर देंगे, यह fix हो गया component, इसके बाद, अगला component जो आएगा, Assemblies पर click किया, add, यहां से open, इस बार लेंगे roller, OK, इस तरह से आया, अब इसको यहां से snap ले ले लेते हैं, और, यहां हमने click कर दिया, click करने के बाद, OK, अब देखिए, यहां से हमें करना क्या है, कि, यहां से assembly constraint यूज़ करेंगे हम, assembly constraint पर click किया, इस बार यह ले ले लेते हैं, देखिए, distance है जो, इस plane, यह देखिए, यह plane है, जो, इसको cancel किया, फिर assembly constraint पर गए, यह plane जो है, इसमें और यह plane, YZ, यह, इन दोनों के बीच में distance कितना है, यह हमें देखना है पहले, यह इतना दिखा रहा है, तो इसे हम कर देएंगे कितना, 60, इसे हमने कर दिया, 60, apply, इसके बाद, दुबारा, यह देखिए, इस plane और, इस plane के बीच का जो distance है, यह आ रहा है, इतना करीब, इसे हमें करना है कितना, इसे करना हमें 0, यह देखिए, बिल्कु फिट हो जाएगा, यहां से apply पर click किया, cancel, तो यह, जैसा कि आप देख रहे हैं, बिल्कु फिट हो गया इस पर, अब इसमें एक constraint और apply कर लेते हैं, assembly constraint, दुबारा क्लिक किया, touch align, यह surface, और यह surface, अप्लाई, cancel, तो यह surfaces भी आपस में touch कर रही है, तो roller देखिए, एक तो fit हो गया, इसके बाद हम यहां से क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, और pattern component पर जाते हैं, इसके बाद select component पर, यह देखिए, यह roller को select कर लिया, circular है यहां पर, specify vector, तो यह हमारा vector है, और इस तरह से देखिए, count and spend 12 और 360, हाँ बिल्कुल ठीक है यह, apply, यह देखिए, roller जो है, वो pattern हो गए, इसके बाद अगला component हम add करेंगे, inner race, inner race, यहां से लिया यह, inner race, ok, absolute की जगा, wcs, इस तरह से देखिए, दिखाई देगा, apply, और ok, यह देखिए, बिल्कुल अपनी जगा पर जाके, यह set हो गया, इसके बाद अगला component है, outer race, add, इसमें भी हमें यहीं करना है, outer race, ok, और यह भी absolute wcs, यहां से apply, और ok, दोस्तों, यह इस तरह से यह assembly, इसकी यह तयार हो जाती है, इसके बाद यहाँ no selection filter, यह ले लिया, हमने coordinate system, सब को select किया, और control B, यह देखिए, सब hide हो गए, इसके बाद हमने लिया sketch, पूरी assembly को window बनाके, इसमें select कर लिया, और control के साथ B, प्रेस किया, सारे sketches जो नज़र आ रहे थे गायव हो गए, इसके बाद हम लेंगे, यहाँ से, assembly constraint, select किया, control के साथ B, यह देखिए, वो भी गायव हो गए, तो दोस्तों यह थी, roller bearing assembly in NX12, अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया, तो प्लीज इसे like करें, इसे ज़्यादा ज़्यादा share करें, और मेरे चैनल को subscribe करने के साथ साथ मेरे वीडियो के notifications, सबसे पहले पाने के लिए bell icon पर click करना ना भूलें, और इस वीडियो से related आपकी कोई query हो तो प्लीज उसे comment section में डालें, thank you very much.